जय हिंद साथियों। तो यूपी Police Radio Operator के रिजल्ट कब तक जारी होंगे और इसका फिजिकल कब तक होगा, ये लेकर सभी को डाउट बना हुआ है। और सबसे बड़ा डाउट केवल एक ही है कि इलेक्शन से पहले इसके फिजिकल होंगे या फिर इलेक्शन के बाद, क्योंकि सभी का मानना यह है कि इलेक्शन के दौरान इसके फिजिकल नहीं हो सकते। अर्थात तो सभी ने यह सोच लिया है कि इलेक्शन में पुलिस विभाग का कार्य चुनाव में लग जाता है तो उनके पास उतना मैनेजमेंट नहीं होगा कि इलेक्शन के बीच में आपकी फिजिकल हो जाए। तो ऐसा सोचना आपके लिए गलत हो सकता है, क्योंकि देखिए केवल 4000, लगभग 4 से 5000 अभ्यर्थियों का ही फिजिकल कराना है और यूपी पुलिस कितना बड़ा विभाग है, इनके जो बटालियन में जितने लोगों की ड्यूटी लगती है अगर वो चाह लें तो वही आपके फिजिकल करा सकते हैं। तो ऐसा आप ना सोचिए कि चुनाव के दौरान भर्ती बोर्ड काम नहीं करेगा और आपके फिजिकल नहीं हो सकते। हालांकि ये 100% हम नहीं कह सकते कि आपका जो फिजिकल होंगे वो इलेक्शन से पहले हो सकते हैं, तो ये कहना भी गलत होगा कि इलेक्शन के दौरान नहीं हो सकता और भर्ती बोर्ड अभी काम नहीं करेगा क्योंकि चुनाव आ गया है। तो इसीलिए ये नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूँ कि भर्ती बोर्ड अपना काम पूरी प्राथमिकता के साथ कर रहा है। ऐसा आप ना सोचिए कि भर्ती बोर्ड अब इलेक्शन के बाद ही जो कुछ करेगा करेगा। तो इसलिए ये नोटिस मैं दिखा रहा हूँ। अभी देखिए ये नोटिस किया है, तो भर्ती आई थी, आप लोगों को शायद पता होगा कि ये भर्ती जो आई थी वो एएसआई की भर्ती थी। एएसआई यहाँ पर देख सकते हैं, एएसआई क्लर्क और यहाँ पर ये भर्ती, इसके जो फॉर्म चले थे देख सकते हैं 7 जनवरी 2024 को इसके फॉर्म आए थे। पर देखिए तो अभी भर्ती बोर्ड इसका एग्जाम कराने का फुल प्लान कर लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं ये यहाँ पर ऑनलाइन इसका एग्ज़ाम होगा और यहाँ पर सेंटर मांगे गए हैं कि जो भी गोरखपुर में सेंटर बने हैं उन सभी का लिस्ट प्रोवाइड किया जाए। और यहाँ पर इन्होंने कहा है कि आपके द्वारा, यहाँ पर मैंने पढ़ा है तो वो मैं आपको क्लियर बता देता हूँ। इन्होंने ये कहा है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके जनपद में अभी तक ये प्राप्त नहीं हुआ है जो कुछ भी सूची था, जिसके कारण प्रकरण में अग्रेतर कार्रवाई संभव नहीं हो पा रही है। अर्थात इन्होंने ये कहा है कि आप जल्द से जल्द इसे उपलब्ध कराएं, इसी के कारण आगे की कार्रवाई नहीं हो पा रही है। और नीचे यहाँ पर दिया है कि आप जो है 28 तक इसे उपलब्ध कराएं, जिससे कि जल्द से जल्द हम आगे की कार्रवाई कर सकें। और यहाँ पर यह भी बताया है कि यहाँ पर आप इसे जो है अर्थात जो भी आपके यहाँ पर सेंटर है उसे चयन करके प्राथमिकता के आधार पर इसे भर्ती बोर्ड को जल्द से जल्द उपलब्ध कराने का कष्ट करें। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि भर्ती बोर्ड अब इलेक्शन में काम करना बंद कर देगा। भर्ती बोर्ड के पास अभी बहुत सारी वैकेंसियाँ है, Radio Operator का है, इसका कंप्यूटर ऑपरेटर का है और सबसे बड़ी भर्ती जो कि उनके पास एक बड़ा चैलेंज है कि छः महीने के अंदर उन्हें जो है कांस्टेबल का एग्ज़ाम कराना है। तो ये पूरी कोशिश करेंगे कि कांस्टेबल के एग्ज़ाम होने से पहले जितने भी भर्तियाँ पेंडिंग में है वो सब कंप्लीट करा ली जाए। तो अभी आप लोग ऐसा ना सोचिए, आप लोग रनिंग करते रहिए, क्योंकि हो सकता है कि बाद में आपको पछताना पड़ जाए। देखिए ऐसा नहीं है कि भर्ती बोर्ड चाहे अगर दो दिन के बाद जो है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि कभी भी रनिंग करा दे, तो देखिए जो रनिंग नहीं कर रहे हैं वही कह रहे हैं कि रनिंग आसान है। जो करके आ रहा है रनिंग वो सोच रहा होगा कि कैसे होगा अगर दो दिन बाद फिजिकल हो गए।
तो ऐसा आप लोग ना सोचिए, आप चाहिए अपना जो है रनिंग कीजिए अगर आपके नंबर बन रहे हैं, क्योंकि भर्ती बोर्ड है कुछ भी कर सकता है, रिजल्ट आने के दूसरे दिन बाद भी वो फिजिकल के लिए बुला सकते हैं। तो ऐसा आप ना सोचिए कि चुनाव के दौरान कोई भी काम नहीं होगा। अभी देखिए यूपी ट्रिपल अस्सी जो कि कोई एक भर्ती है यूपी ट्रिपल अस्सी में पाँच अप्रैल से उसके डीवी पी एस उसके डीवी स्टार्ट हो रहे हैं। तो आपके भी डीवी हो सकते हैं, क्योंकि आपका भी डीवी पी एस टी होगा, फिर आपका फिजिकल होगा पीईटी। तो इसलिए आप ये ना सोचिए, भर्ती बोर्ड पूरी प्राथमिकता के साथ कार्य कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने ये बोला है कि इसके बाद हम आगे की कार्रवाई करेंगे। और चुनाव आयोग ने भी पूरी छूट दी है कि इलेक्शन के दौरान प्रचलित भर्तियों पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये पूरी कोशिश करेंगे कि शायद कांस्टेबल से पहले आपका फिजिकल करा ले उसका एग्जाम होने के पहले, क्योंकि कांस्टेबल का एग्जाम होने के बाद उसे भी वो जल्द से जल्द कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। चलिए आप लोग तैयारी करते रहिए, आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। अब देखिए बहुत सारे लोग कहेंगे कि ऐसा है वैसा है, देखिए हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, किंतु जो नोटिस आता है, जो कुछ भी अपडेट आता है वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अभी देखिए हो सकता है कि 10 अप्रैल तक आपके जो है D B P S T start हो सकते हैं, ये एक एक्सपेक्टेड डेट मैं बता रहा हूँ। अगर इलेक्शन से पहले होगा, अगर 10 अप्रैल तक नहीं हुआ फिर आप समझ जाना कि ये इलेक्शन के बाद जाएगा। तो 10 अप्रैल तक अभी संभावना है कि 10 अप्रैल से पहले। बाकी रिजल्ट के बारे में बात करें शायद 31 मार्च तक आ सकता है। अगर 31 मार्च तक रिजल्ट आ जाएगा फिर जो है संभावना रहेगी कि इलेक्शन से पहले आपके फिजिकल हो जाए। बाकी तब उसके बाद ये कंफर्म हो जाएगा कि अब इलेक्शन के बाद होंगे। बाकी आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।